जोस्तों हमारे देश में खबरों के नाम पर सूट भूट वाले नफरती एंकरों को तो आपने देखा ही होगा कि कई साले नफरती एंकर सूट भूट बढ़िया मेकप वेकप घस कर स्टूडियो में बैठ जाते हैं और बैठ कर हिंदु मुसल्मान का जो नारा है वो लगाना शुरू कर देते हैं इन फरक नारा नहीं से आप कह सकते हैं डिबेट नारा ही हुआ क्योंकि एक कौम को इतना बदनाम करने की कोशिश की जा रही है इतनी शिद्दक से ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि पूरी कायनात भी मिलकर इनके पापों को नहीं धुग सकती है दोस्तो क्योंकि इनका पाप इसकदर बड़ा हो चुका है कि अब सुप्रीम कोट भी इनके पापों पर फटकार लगाते वे नजर आ रहे हैं और सरकार से पूछ रहे हैं कि नफरती चैनलों पर आपने ताला लगाया की नहीं लगाया जो नफरती डिबेट हो रहा है उस पर कोई र पर 10 तरीके की प्रतिकीरिया आ रही है तो सोचा आपको भी वो प्रतिकीरिया से रूबरू कराओं कि कैसे जो है इन नफरती चैनल वालों का जो एजेंडा है उसको लेकर सुप्रीम कोट किस तरीके से फट पड़ा और केंद सरकार से पूछने लगे कि आखिर भाया इस पर आपको एक एक करके ट्विट में दिखाती हूं दोस्तों कि क्या चल रहा है हमारे देश में एक तरफ तो ठंड है कडाके की लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोट के दंडा चलने से कैसे लोगों के बीच खुशी नजर आ रही है जो शांती प्रिय इंसान है जो निया इंसान है वो खुश हो रहे है और सुप्रीम कोट के इस टिपढ़नी का स्वागत कर रहे हाला कि मैं यहाँ पर बड़े ही एतराम के साथ ये कहना चाहूंगी कि मानिनी सुप्रीम कोट को जो है टिपढ़नी देने से अच्छा है कि कोई सख्त कारवाई करे ताकि इनको जो ह सब्सक्राव है लगाम लगाया जा सके बहुत जाधा हो गया है जी यहां बहुत जादा हो गया हएं कि इनको परकर दी है लेकिन नमकिन अगरिंछों तो तो इन लोगों तो मुसल्मान करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ा हर वो सीमा लांग चुके हैं अब देखे सुप्रीम कॉर्ट क्या लिखता है सुप्रीम कॉर्ट ने हेट स्पीच पर कहा कि टीवी चानल से आपत्ती जनक एंकरों को हटाया जाए सीधे तोर पर सुप्रीम कॉर्ट कह रहा के लिए तो यह सुप्रीम कॉर्ट जो है खुद टिपर्णी दे रहा है बयान दे रहा है कि तरीके की चीज़ों को हटाया जाना चाहिए अब इस पूरे मामले को लेकर गोविंद प्रताप सिंग जीपीएस जो है वो टूइट करते वे लिख रहे हैं कि सुप्रीम कॉर्ट ने हेट स्पीच को लेकर क्या कहा वो लिखते है कि टीवी चानल से अपती जनक एंकरों को हटाया जाए सुप्रीम कॉर्ट का बयान है प्रोपोगेंदा कोट का उलंगन करने वाले चैनलों पर जुर्माना लगे चैनल एजंडा चौलक समाज में बिवाजन की स्थिती बना है क्या इन लोगों ने लगाम लगाया नहीं लगाया भाई इन लोगों की लगाम नहीं लगी है यह लोग बेलगाम घोड़े की तरह दोड़ रहे हैं और इस दोड़ में बहुत आगे निकल चुके हैं और इनकी नफरत की जो दुकान है वो इसकदर सच चुकी है कि हर प्रणीनों मुसल्मानों को टार्गेट करके उनके धर्म को टार्गेट करके खबरे चलाई गई अब देखिए अभिनब पांडे हैं ललन टॉप के पत्रकार वो लिख रहे हैं क्या पत्ती जनक एंकरों को हटा दिया जाना चाहिए उन चैनलों पर भारी जुर्माना लगाया जाना चाहिए जो प्रोपगंजा कोज का उलंगन कर रहे हैं चैनल एजेंट से प्रेडित है समाज में बिभाजन पैदा करते हैं सुप्रीम कॉट ने हेट स्पीच पर सुनवाई करते वे टीवी चैनल पर अब तक की सबसे कठोट परनी की है अब तक की सबसे कठोट परनी है दूस्तों तो इस तरीके से जो है इन्होंने लिखा है आगे देखे स्वाती मिश्रा जो है यह टूइट करते वे लिख रहे हैं कि सुप्रीम कौट ने दिल्ली पुलिस से पूछा कि सुरेश चौहारकी कि अगवाई वाले हिंदू युवा वाहनी के हेट स्पीच केस में फाइयार करने में पांच महीने क्यों लग गए इस सवाल का जवाब इस बात में छुपा है कि दिल्ली पुलिस किसे रिपॉर्ट करती है इन्होंने सीधे को कह दिया दिल्ली पुलिस किसे रिपॉर्ट करती है आपको भी पता है कि किसे रिपॉर्ट किया जाता है पंकर ज् चैनल कई बार चीजों को संसनी खेज बनाते हैं और हमें भारत में लोकतंतर और संतुलित प्रेस की जरूरत हैं अब क्या किया जाए इन लोगों को समझ में नहीं आता है इन लोग ने सुना तो जरूर होगा जो नफरत परोस्ते हैं लेकिन वो अपने आपको नफरती के कैटेगरी में नहीं रख रहे होंगे देश हित की कैटेगरी में रख रहे होंगे कि देश हित के लिए काम कर रहे हैं पहले जो है यह लिख रहा है कि दिल्ली में धर्म संसद में हेट स्पीच के मामले पर सुप्रीम कौट ने दिल्ली पुलिस से पूछा F.I.R. दर्ज होने के आठ महीने बाद भी जाच कहां तक पहुची मामले में कितने लोगों को गिरफतार किया कौट ने दिल्ली पुलिस को दो सफता के अंदर हलफ नामा दाखिल करने को भी कहा है ये बाते इन्होंने लिखी है आगे एक और ट्वीट है वो देखिए मिलन शर्मा आज तक की पत्रकार है वो लिख रही है कि सुप्रीम कौट ने कहा देश में टीवी चैनल समाज में आफ एयर करना जरूरी हो गया है उनके शोव को बंद करना सबसे पहली priority है सादाव शुद्धी की लिखते हैं कि आपत्ती जनक एंकरों को हटा दिया जाना चाहिए उन चैनलों पर भारी जुन्माना लगाया जाना चाहिए जो प्रोग्राम कोज का उलंगन कर रहे हैं चैनल एजेंट से प्रेरित हैं समाज में विवाजन पैदा करते हैं सुप्रीम कौट ने इस पूरे मामले पर कठोड़ता से टिपरनी की हैं मिगनेंद्र प्रताप सिंग लिखते हैं कि सुप्रीम कौट ने कहा देश में टीवी चैनल समाज में लोगों को बाच रहे टीवी आंकर खुद समस्या का हिस्सा है चैनल अभीव्यक्ति की आजादी का हवाला देते हैं तो इसका सम्मान भी करें अभीव्यक्ति का हवाला तो देते हैं लेकिन सम्मान नहीं कर रहे हैं जो एंकर अपने प्रोग्राम में हेट स्पीच को बढ़ावा देते हैं उन पर जुर्माना लेगे उन्हें और फेयर करना जरूरी हो चुका है आगे बुपेंद्र यादब लिखते हैं चैनल एजंडा से प्रेडित है समाज में विवाजन पैदा करते हैं सुप्रीम कॉट ने हेट स्पीच पर वही वाली जो सुप्रीम कॉट की तिपड़नी है उसी को लेकर ट्वीट कर रहे हैं आगे शुभांकर भानू वो लिख रहे हैं सुप्रीम कॉट ने कहा हेट स्पीच पर सुनवाई करते वे नफरत पहलाने वाले न्यूज एंकरों से प्रोग्राम को नहीं हटाना चाहिए और उलंगन को करने वाले कोट को न्यूज चैनल पर जुर्माना लगाना चाहिए तो ये चीज़े हैं कि जुर्माना लगाने की जो है बात की जा रही है और नफरती आंकरों को जो शो है उनके शो को बंद कर देना चाहिए रामचंद्र लिखते हैं कि सुप्रीम कौट हेट स्पीच मामले में सख्त हुआ प्रसंता की बात है लेकिन कौट ने तीन लोगों को अनुराग शाकूर कपिल मिश्रो और दली के पुर मुख्यमंत्री के पुत्र के खिलाफ एक FIR दर्ज करने को कहा था उस जज़ को रातो रात ट्रांसफर कर दिया गया पर उसके आदेश का पालन आज तक नहीं किया गया तो ये भी है एक मामला एक मुद्दा BBC ने भी इस पूरे खबर को अच्छे से चापाया लिखाया कि TV चैनलों और हिट स्पीच पर सुप्रीम कॉर्ट ने किस तरीके से अपनी बात रखी और क्या कुछ कहा है वो भी मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बता दू कि किस तरीके से सुप्रीम कॉर्ट ने अपनी ब छेत्र हैं जब धार्मिक स्वतंत्रता की बात आती है स्वाहर्द की बात आती है व्यवस्तित प्रगती की बात आती है तो हम इसे गंभी रूप से प्रभावित हो जाते हैं और इसमें दखल देना पड़ता है हम सरकार की कामों में दखल अंदाजी करना बिलकुल भी नहीं उत्तर प्रदेश सरकार की उस सूचना के बाद आई जिसमें उसने कौट को जानकारी दी ती कि उसने साल दोजार एकिस और साल 2022 में हेट स्पीच के 586 मामले दर्ज किये गए इसमें से 160 मामले स्वता संग्यान के थे और उत्राखंट सरकार ने बताया कि उसमें 118 मामले दर्ज किये थे तो इस पर सुनवाई हो रहा था तो सुनवाई के दौरान कोट ने टीवी पर हेट स्पीच की समस्याओं की ओर ध्यान दिलाया इस दौरान कहा कि टीवी चानल और उसके एंकर सशक्तिशाली विज्वल मीडियम के जरिए अपनी ट्रियारपी गेन करने के बलकि खास एजिंडे के बेचने के तैट ये औजार बनकर इस्तमाल होते हैं जस्टिस नागारतनम ने अपने बयान में कहा कि हमें भारत में एक सोतंत्रो संतुलित मीडिया की आवश्यक्ता है लेकिन वो संतुलित नहीं है हमें टीवी मिले दशकों हो गये लेकिन आपने स पर्ती नफरत या टीवी पर पूर्वागरा के खलाफ संदेश देने के लिए किसी आंकर को आपने ओफ एर करने का फैसला लिया है या नहीं लिया है कॉट ने कहा कि अगर स्वतंत्रता के साथ एजंडे का इस्तमाल किया जाए या एजंडे को बढ़ावा दिया जाए तो आप लोगों की सेवा नहीं कर रहे हैं बलकि कुछ इस वजह से इसको आप उसे निप्टाना होगा उसको खत्म करना होगा क्योंकि जिस तरीके का एजंडा चलाए जा रहा है उस पर आपको सक्ती बरतनी हो गिया से छोड़ नहीं दिया जाएगा कॉट ने आगे कहा कि एंक इस बीवी नागरतना की बैंच और बीवी नागरतना ने ये पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए अपनी मुख्य चो पढ़ने दी है और उन नफरती आंकरों को बंद करने की बाते कहीं है और किंद सरकार को दो हफ़ते का मौलत दिया है कि आप इस पूरे मामले पर अपना रिपोर्ट कोर्ट के अंदर दाखिल कीजिए अब आगे देखते हैं दोस्तों कि नफरती अंकरों पर तैसे लगाम लगता है क्या इन नफरती अंकरों को जेल में डाला जाएगा यह देखना दल्चस्प होगा क्योंकि जिस तरीके कि टपड़ने की लगाई है उससे आम जनता को उमीद जरूर जागी है कि शायद सुप्रीम कोड जो है ऐसे नफरती अंकरों पर लगाम लगा सके दोस्तों इस पूरे रपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं आपकी क्या राए हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा साथी साथ को जोईन कीजे ताकि हर एहम जानकारी और हमारी आजाद पत्रकारिता को इससे सपोर्ट मिलता रहे धन्यवाद